गुजरात चुनाओं के नजदीक आते ही सभी दल एक दूसरे पर हमला बोल है मंगलवार को कॉंग्रेस नेता पेची तम्रम ने प्रदान मंतरी नरेंद्र मोधी पर निसाना साथ दिवे कहा कि गुजरात में होने वाला चुनाओं किसी व्यक्ति विशे शाफिर मोधी को लेकर नहीं बलकि उनके अच्छे दिन के उन वायदों को लेकर है जो उन्होंने प्रदान मंतरी बनने से पहले भारत की जनता से कहा था उन्होंने कहा कि अच्छे दिनों के प्रधान मंतरी ने जन्ता को गुम्रा किया है क्योंकि 42 महीने बीत जाने के बाद भी अभी तक अच्छे दिन नहीं आया है उन्होंने प्रधान मंत्रि पर हमला करते हुए टूइट किया लगता है मोदी भोल गए हैं कि वादेश के प्रधान मंत्रि हैं जिस तरह से मोदी छुनाओ परचार कर रहे हैं या उनकी अतीत और गुजरात में कमजोरी होती उनकी नेव को दरशाता है उन्होंने कहा कि जब प्रधान मंत्री से बेरोजकारी लगातार बरबाद होती बाजार और महंगाई के बारे में सवाल पूचे जाते हैं तो वो इस पर चुप रहते हैं क्योंकि उनके पास इन सवालों के कोई जवाब नहीं होते हैं परदान मंत्री के पास इस तरह की कड़वी सच्चाई को लेकर कोई जवाब नहीं होते हैं। चितम्रम ने अपने ट्वीट में भाचपा और रसेस पर भी हमला बोला कहा कि आज भले ही भाचपा सरदार वल्लब भाई पटेल को अपने नेता के रूप में पेश करती हूँ लेकिन यहां पर गौर करने वाली बात तो यह है कि सरदार पटेल ने रसेस और विभान कारी वि झाल